नेक्स्ट अपन देखते हैं, अपन ने प्यूरिन सिंथेसिस कर लिया। प्यूरिन सिंथेसिस से अपन को क्या मिला? आईएमपी। आईएमपी को अपन ने एएमपी और जीएमपी में कन्वर्ट कर लिया। अब अपन प्यूरिन का कैटाबॉलिज्म देखते हैं। प्यूरिन का कैटाबॉलिज्म में क्या होता है, ये जो एडेनोसिन होता है, एडेनोसिन में क्या होता है, डीएमिनेशन होता है with the help of deaminase enzyme, और ये एडेनोसिन किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, हाइपोजेंथिन में कन्वर्ट हो जाएगा। और इधर जो ग्वानिन होता है, ये ग्वानिन में क्या होगा, वही डीएमिनेशन होगा, तो ये ग्वानिन डीएमिनेज एंजाइम की हेल्प से किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ज़ैंथिन में कन्वर्ट हो जाएगा। और ये हाइपोजेंथिन फर्दर इसमें क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा, तो ये ज़ैंथिन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अपन को एडेनोसिन और ग्वानिन से क्या मिला, ज़ैंथिन मिला, और ज़ैंथिन में फर्दर लीवर में क्या हो जाएगा, एंजाइम है एक ज़ैंथिन ऑक्सीडेज एंजाइम, उसकी प्रेजेंस में ये ज़ैंथिन किस में कन्वर्ट हो जाएगा, यूरिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो प्यूरिन के मेटाबॉलिज्म से हमें क्या मिला, यूरिक एसिड मिला। तो इसमें क्या होता है, एडेनोसिन जो होता है उसका क्या होता है, डीएमिनेशन होता है, और डीएमिनेशन से वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, हाइपोजेंथिन। हाइपोजेंथिन में फर्दर ऑक्सीडेशन होगा in the presence of xanthine oxidase enzyme, फिर उससे ज़ैंथिन बनेगा, ग्वानिन से डीएमिनेशन से ज़ैंथिन मिलेगा ये, और ये लीवर में ज़ैंथिन ऑक्सीडेज की एंजाइम की प्रेजेंस में अपन अपने पास PurineCatabolism से क्या आ जाएगा, यूरिक एसिड आ जाएगा। तो अपन देखते हैं कि PurineCatabolism से क्या होता है, जब ये यूरिक एसिड ज़्यादा एक्सक्रीट नहीं होता और ये जॉइंट्स में ज़्यादा हो जाता है, तो इससे यूरिक एसिड से क्या होती है, गाउट डिसीज़ होती है, जिसमें ये यूरिक एसिड जॉइंट्स में एक्युमुलेट हो जाता है और किडनी के स्टोन्स होते हैं, और यूरिक एसिड ज़्यादा हो जाता है तो उससे क्या होता है, गाउट डिसीज़ होती है जॉइंट्स में और किडनी में स्टोन्स हो जाते हैं। सिंथेसिस के बाद में नेक्स्ट अपन देखते हैं पायरामिडीन सिंथेसिस। पायरामिडीन सिंथेसिस के लिए अपन को किस किस की ज़रूरत है, एक तो ग्लूटामाइन की ज़रूरत है, एस्पार्टेट की ज़रूरत है और सी ओ टू की ज़रूरत है। तो पायरामिडीन सिंथेसिस के लिए सबसे पहले हमें क्या चाहिए होता है, ग्लूटामाइन, दो ए टी पी और एक सी ओ टू का मॉलिक्यूल मिलके किस में कन्वर्ट होते हैं, सी ए ए में कन्वर्ट होते हैं। और ये सी ए ए क्या है, carbamoyl aspartic acid, carbamoyl aspartic acid C A A में कन्वर्ट हो रहा है। और यहाँ जो एंजाइम यूज़ होगा वो कौन सा एंजाइम है, ए टी सी एंजाइम है, और उसके साथ क्या यूज़ हो रहा है, एस्पार्टेट यूज़ हो रहा है। और ए टी सी है एस्पार्टेट ट्रांस कार्बामाइलेज एंजाइम, और ये ए टी सी क्या है, एस्पार्टेट ट्रांस कार्बामाइलेज एंजाइम। और एस्पार्टेट की प्रेजेंस में ये ग्लूटामाइन किस में कन्वर्ट हो रहा है, सी ए ए में कन्वर्ट हो रहा है। अब ये सी ए ए से क्या होगा, हाइड्रोजन रिमूव हो जाएगा, तो ये सी ए ए किसमें कन्वर्ट हो रहा है, दोवा में कन्वर्ट हो रहा है। और ये दोवा क्या है, डाई हाइड्रोक्सी ऑरेटिक एसिड है। और ये यहाँ जो एंजाइम यूज़ होगा वो कौन सा एंजाइम है, यहाँ वाटर रिमूव हो रहा है तो जो एंजाइम यहाँ यूज़ होगा वो है डाई हाइड्रो ऑरेटेट एंजाइम। और ये दोहा फिर किस में कन्वर्ट हो रहा है, ओ ए में कन्वर्ट हो रहा है। ओ ए ओ ए क्या है? ऑरेटिक एसिड है। और यहाँ जो एंजाइम यूज़ होगा वो कौन सा एंजाइम है? डी ओ डी एच है। D O D H enzyme dihydro orotate dehydrogenase enzyme है। और उसकी प्रेजेंस में किसमें कन्वर्ट हो रहा है? ओ ए में कन्वर्ट हो रहा है। ये ओ ए फर्दर किसमें कन्वर्ट हो रहा है? ओ एम पी में कन्वर्ट हो रहा है। और यहाँ जो एंजाइम यूज़ होगा वो है ऑरेटेट फॉस्फोराइबोसाइल ट्रांसफरेज एंजाइम। और ये ओ एम पी फर्दर किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? यू एम पी में कन्वर्ट हो जाएगा। और फिर इस यू एम पी में अपन एक ए टी पी देंगे तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? यू डी पी में। यू डी पी में अपन एक और A T P use add करेंगे तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? यू टी पी में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर यू टी पी में अपन C T P synthetase enzyme की प्रेजेंस में ये यू टी पी किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? सी टी पी में कन्वर्ट हो जाएगा। और यहाँ पे ग्लूटाम, ये जो ग्लूटामाइन है वो अपना अमाइड ग्रुप डोनेट करेगा और किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? ग्लूटामेट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये अपन ने देखी पूरी प्रोसेस पायरामिडिन सिंथेसिस का। पायरामिडिन सिंथेसिस कैसा हो, कैसे होता है ग्लूटामाइन से। तो सबसे पहले ग्लूटामाइन दो ए टी पी और एक सी ओ टू मिलके क्या बना रहे हैं? सी ए बना रहे हैं। और यहाँ जो एंजाइम यूज़ होगा वो A T C enzyme use होगा और एस्पार्टेट होगा। फिर सी ए किसमें कन्वर्ट हो रहा है? डी एच ओ ए में कन्वर्ट हो रहा है डाई हाइड्रोक्सी ऑरेटेट एंजाइम की प्रेजेंस में। फिर D H O A D O D H enzyme की प्रेजेंस में ओ ए में कन्वर्ट हो रहा है ऑरेटिक एसिड। फिर ये ओ ए ओ एम पी में कन्वर्ट हो रहा है, ओ एम पी से फिर यू एम पी बन रहा है। यू एम पी में अपन एक ए टी पी यूज़ कर रहे हैं तो वो डाई में कन्वर्ट हो रहा है, डाई में एक ए टी पी और डाल रहे हैं तो ट्राई बन रहा है। फिर ये यू टी पी में अपन C T P synthetase enzyme और यहाँ एक अमाइड दे रहे हैं ग्लूटामाइन से ग्लूटामेट कन्वर्ट होके, तो अपने पास फाइनली क्या बन रहा है? सी टी पी बन रहे हैं। तो ये अपन ने देखा पायरामिडिन के सिंथेसिस कैसे होते हैं। पायरामिडिन सिंथेसिस के बाद में अपन पायरामिडिन का कैटाबॉलिज्म देखते हैं। इसमें क्या होता है, जो यूरेसिल होता है और ये थायमिन, यूरेसिल किस में कन्वर्ट होगा? डाई हाइड्रो यूरेसिल में कन्वर्ट होगा। और ये थायमिन इधर किसमें कन्वर्ट होगा? डाई हाइड्रोथाइमिन में कन्वर्ट होगा। और फिर ये डाई हाइड्रो यूरेसिल किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? बीटा यूरिडो एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। और इधर भी ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? बीटा यूरिडो एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ पे जो यूरिडो एसिड है वो क्या यूरिडो प्रोपेनोइक एसिड है, प्रोपियोनिक एसिड है। और इधर जो है वो क्या है? आइसोब्यूटारिक एसिड है। फिर ये यूरिडिक एसिड फर्दर किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? ये बीटा एलानिन में कन्वर्ट हो जाएगा प्रोपियोनिक एसिड। और ये यहाँ पे बीटा यूरिडो आइसोब्यूटारिक एसिड किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? बीटा अमीनो आइसोब्यूटारिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। और ये, ये जो यूरेनिक एसिड और ये बीटा, बीटा यूरिडो आइसोब्यूटारिक एसिड है, इनमें से सी ओ टू और अमोनिया रिमूव होने पे बीटा एलानिन और बीटा अमीनो आइसोब्यूटारिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएंगे। यहाँ जो यूरेसिल डाईहाइड्रोक्सी यूरेसिल में कन्वर्ट हो रहा है, यहाँ पे जो एन ए डी पी एच है वो किस में कन्वर्ट हो रहा है? एन ए डी पी में कन्वर्ट हो रहा है अपना हाइड्रोजन देने के बाद में। और ये डाईहाइड्रोक्सी यूरिल फर्दर किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? बीटा यूरिडो प्रोपेनोइक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। और उधर अपन देख रहे हैं थायमीन, इधर भी सेम थायमीन में क्या होगा, ये जो एन ए डी पी एच है वो अपना हाइड्रोजन डोनेट करके किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? एन ए डी पी में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर ये डाईहाइड्रोक्सी थायमीन में ये वाटर मॉलिक्यूल ऐड होगा तो फर्दर किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? यूरिडो एसिड में, बीटा यूरिडो आइसोब्यूटारिक एसिड में। और उनमें से वाटर रिमूव हो जाएगा तो ये फर्दर किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? बीटा अमीनो आइसोब्यूटारिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये अपन ने देखा पायरामिडिन का कैटाबॉलिज्म।
इसके साथ अपना न्यूक्लियोटाइड मेटाबॉलिज्म का चैप्टर खत्म होता है और अपनी एक यूनिट कंप्लीट होती है। इसके नोट्स आपको नीचे लिंक में मिल जाएंगे, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you.